नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, फरवरी 2019 के लिए खुशखबरी आ चुकी है। स्पेशल ब्रांच में रिक्रूटमेंट आई हुई है कांस्टेबल की पोस्ट के लिए। सबसे अच्छी बात ये है, अगर आप टेंथ पास है तो भी एलिजिबल हो, ट्वेल्थ पास है तब भी, अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तब भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। मेल एंड फीमेल दोनों एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए रहेगी नौ फरवरी दो हज़ार उन्नीस। और ऑल इंडिया में आप कहीं से भी है, आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों ही एलिजिबल रहेंगे। अब बात करेंगे डिटेल्स में रिक्रूटमेंट की, क्या क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। डायरेक्ट ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर चलते हैं तो रिक्रूटमेंट की बात कर लेते हैं। और आप हमारा TELEGRAM GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब बात करेंगे रिक्रूटमेंट की। जैसे कि मैंने आपको बताया है, स्पेशल ब्रांच कांस्टेबल की ये पोस्ट आई हुई है। टोटल जो वैकेंसीज है वो पाँच सौ अठारह है, आप देख सकते हैं पाँच सौ अठारह टोटल वैकेंसीज रहेगी। अलग अलग कैटेगरी वाइज वैकेंसीज है, इसको आप रीड कर लेना। सबसे पहले अब हम बात करेंगे क्या क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, क्या क्या एलिजिबिलिटी आपकी रहेगी, सारा मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी। जैसे कि मैंने आपको बताया ही है, ऑल इंडिया में कहीं से भी है आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने टेंथ पास हो तब भी एलिजिबल हो, ट्वेल्थ पास हो तब भी आप एलिजिबल हो, अप्लाई कर सकते हो। और वैकेंसी जैसे कि मैंने आपको बताया कांस्टेबल की है, स्पेशल ब्रांच के लिए बीस हज़ार दो सौ आपकी सैलरी रहेगी, प्लस उन्नीस सौ यहाँ पे ग्रेड पे बता दिया गया है। और उसके बाद देखिए कांस्टेबल के लिए यहाँ पे देखिए आपकी जो हाइट है अलग अलग कैटेगरी वाइज है। जनरल के लिए एक सौ साठ है, एस सी एस टी के लिए एक सौ पचपन है, अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे बताइए। ओ बी सी के लिए एक सौ साठ है, बी सी के लिए एक सौ साठ है। और अगर कोई लेडीज़ या कोई गर्ल्स अप्लाई कर रहे हैं इस जॉब के लिए तो इनकी हाइट यहाँ पे वन फोर्टी एट सेंटीमीटर रखी गई है। और जो बॉयज़ की चेस्ट है वो देखिए यहाँ पे कैटेगरी वाइज रखी गई है। जनरल के लिए 81, एस सी एस टी के लिए 79, O B C and B C के लिए 81 रखी गई है यहाँ पे। उसी के अकॉर्डिंगली आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। और एज लिमिट यहाँ पे जनरल के लिए रखी गई है अठारह से पच्चीस साल, एस सी एस टी के लिए अठारह से सताईस साल है और तीस साल तक यहाँ पे रखी गई है। और एज रिलैक्सेशन भी आपको एज पर रूल्स दिया जाएगा। पहले मैं आपको बता देती हूँ सिलेक्शन प्रोसीजर आपका क्या रहेगा। सबसे पहले देखिए आपका रिटन टेस्ट होगा, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, राइट। उसके बाद देखिए आपका रिटर्न में क्या क्या आएगा। हिंदी भाषा से रिलेटेड क्वेश्चन आपको 80 क्वेश्चंस आएंगे और इंग्लिश से रिलेटेड आपको 40 क्वेश्चन आएंगे, यानी कि 120 क्वेश्चंस का आपका ये टेस्ट होगा जो आपका रिटर्न एग्जाम होगा। और एप्लीकेशन की फीस जनरल एंड ओबीसी के लिए यहाँ पे 800 रखी गई है, एससी एसटी कैटेगरी के लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन की फीस रखी गई है। देखिए फिजिकल टेस्ट में यहाँ पे बॉयज़ के लिए या जेंट्स के लिए यहाँ पे दस किलोमीटर की दौड़ आपको साठ मिनट यानी कि एक घंटे में कंप्लीट करनी है और गर्ल्स के लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ चालीस मिनट में आपको कंप्लीट कर लेनी है। और यहाँ पे देखिए आपको रिटन एग्जाम में क्या क्या आएगा। सामान्य अध्ययन से रिलेटेड फोर्टी क्वेश्चंस आएंगे, झारखंड राज्य से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपको पचास, सामान्य विज्ञान से रिलेटेड बीस आएंगे, और मैथ्स से रिलेटेड आएंगे आपको दस। ये हो गए वन ट्वेंटी क्वेश्चन। यहाँ पे झारखंड से रिलेटेड इसलिए आएंगे पचास क्वेश्चन क्योंकि लोकेशन आपकी झारखंड रहेगी इस जॉब के लिए, तो उसी के अकॉर्डिंगली आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई करेंगे आपको झारखंड स्टेट की जीके पे फोकस करना पड़ेगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। Thank you, thanks for watching.